अस्सलाम वालेकुम viewers, तो कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बिल्कुल ठीक ठाक और खुशबाज होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ एक प्रोडक्ट रिव्यू जो है NY Bea का कोल काजल। NY Bea के मैंने मेकअप प्राइमर का भी रिव्यू किया हुआ है, आपने नहीं देखा है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो। ये है NY Bea का कोल काजल। ये मुझे इसी टाइप के पैकेजिंग में रिसीव हुई थी एंड यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है the big apple of my eye and यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है वाटर रेजिस्टेंस। वाटर रेजिस्टेंस का मतलब होता है आप इसे पानी डालेंगे तो ये कहीं जाएगा नहीं, रगड़ेंगे तो अलग चीज़ है। एंड यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है स्मच प्रूफ है। स्मच प्रूफ का मतलब होता है आप इसे लगाते हो तो वो अपनी जगह पे बिल्कुल सेटअप डाउन हो जाता है, तो इसे स्मच नहीं होता है, ये मतलब निकलेगा नहीं, वो भी हम चेक करेंगे। एंड ये डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड है। डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड का मतलब होता है जब आप इसे अपने आइज़ पे लगाते हो या अपने आइज़ के अपर लेयर पे लगाते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो वो भी हम मैं बताऊंगी कि मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ कैसा रहा है। एंड यहाँ पे इन्होंने इसका कुछ क्लेम मेंशन किया हुआ है, तो क्लेम इसका है सिंगल स्टॉक एप्लीकेशन। इसका मतलब होता है अगर आप एक एप्लीकेशन में इसे लगाते हो तो ये लग जाता है, ऐसा नहीं इसे घिसना नहीं पड़ता है कलर लाने के लिए। ऑल डे स्टे करती है, हाई पिगमेंटेशन है, बिल्कुल ब्लैक इज ब्लैक कलर देती है, वेगन है, बिल्कुल वेजिटेरियन है, इसमें किसी भी तरह की फ़िश ऑयल वगैरह नहीं डाली गई है। इंस्टेंट कलर है, बिल्कुल ब्लैकिश कलर है। Eyes and hassle free twist and glide mechanic mechanism, इसका मतलब होता है कि ये घूम के खुलने वाला काजल है। एंड ये थे इसके कुछ क्लेम। एंड इसकी क्वांटिटी की बात करें तो इसकी क्वांटिटी 0.5 ग्राम की इसकी क्वांटिटी है। एंड इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस 85 रुपीज़ है, लेकिन अभी इसकी प्राइस 90 रुपीज़ हो गई है। लेकिन मैंने इसे फोर मंथ पहले, फोर फाइव मंथ पहले इसे परचेज़ किया था आफ्टर डिस्काउंट में, तो ये मुझे 75 रुपीज़ में मिली थी। ये मुझे इसी टाइप की कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आई थी, you can see. जैसा कि मैंने बताया ये घूम के खुलने वाली काजल है, तो ये रिट्रैक्टेबल है, जिसे जिसे हम रिट्रैक्टेबल कहते हैं। बहुत अच्छी होती है ये घूम के खुलने वाली काजल, क्योंकि जो पेंसिल के साथ आती है, क्योंकि जो पेंसिल के साथ आती है वो शार्पन अप करने में तो ऐसे ही ज़्यादा वेस्ट हो जाती है, क्योंकि पेंसिल सॉफ्टनर के साथ तो निकल ही जाती है। एंड NY Bea के प्रोडक्ट जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्रोडक्ट होते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इसके इनर पैकेजिंग की।
You can see ये इसकी इनर पैकेजिंग है। ये मुझे इसी टाइप में रिसीव हुआ था। ये मुझे एक प्लास्टिक के रैपर में रैप होके आया था एंड मैं इसे four month four to five month से यूज़ कर रही हूँ, तो ऑब्वियसली मैंने इसे निकाल दिया है। एंड यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है बेस्ट बिफोर एंड यहाँ पे इन्होंने लिखा है water resistance, smudge proof, dermatological tested and zero point two five इसकी क्वांटिटी है। The big apple of my eyes यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। एंड हाँ, इन्होंने यहाँ पे ये भी मेंशन किया है कि अगर आपको इसकी मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट याद रखनी है तो आपको इसकी कवर को रखना ही होगा। अगर आप इसे फेंक दोगे तो फिर इसकी एक्सपायरी डेट आपके पास नहीं होगी। एंड अगर आपको याद रखनी है तो इस कवर को आपको रखना ही होगा। तो ये है इसके काजल। जैसे दूसरे काजल होते हैं मैबलिन, जैसे दूसरे काजल होते हैं मैबलिन और लैक्मे के रिट्रैक्टेबल, ये बिल्कुल वैसा ही है। You can see. And इसका काफ़ी ज़्यादा अमाउंट था, लेकिन मैं इसे फोर टू फाइव मंथ से यूज़ कर रही हूँ तो ऑब्वियसली ये ख़त्म भी हो गया और कुछ टूट भी गया था। गाइस डोंट माइंड. अब मैं इसे अपने हैंड पे अप्लाई करूँगी और देखूँगी ये कितना ब्लैक है, ये वाटर रेजिस्टेंस है या नहीं, स्मच प्रूफ है या नहीं। तो you can see, you can see. तो अब हम टेस्ट करेंगे ये स्मच प्रूफ है या नहीं, वाटर रेजिस्टेंस है या नहीं। तो आप सभी को पता है कि हम स्मच टेस्ट करेंगे। आप सभी को पता होगा कि जब हम काजल लगाते हैं तो हम उसी वक्त स्मच टेस्ट नहीं करना चाहिए, स्मच नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसे अपनी काजल को अपनी जगह पर सेटअप डाउन होने देना चाहिए। तो ये अपनी जगह पर सेटअप डाउन हो गया है। तो अब मैं इसे चेक करती हूँ कि ये स्मच करता है या नहीं। स्मच तो इसने किया है, यू कैन सी, आप देख सकते हो मेरे फिंगर्स पे भी कुछ आ गए हैं। स्मच तो ये करता है, लेकिन ये अपनी जगह पे तो है, लेकिन ये अपनी जगह पे तो है। अब हम चेक करते हैं ये वाटर रेजिस्टेंस है या नहीं। मैं इसमें पानी डाल के आती हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने इसमें वाटर डाला है। अब देखते हैं ये वाटर प्रूफ है या नहीं, वाटर रेजिस्टेंस है या नहीं।
वाटर से तो इसे कुछ नहीं हुआ, ये टाइप ऑफ वैक्स की तरह है, लेकिन ये स्मच तो कर रहा है। नाइन्टी रुपीज़ में और क्या चाहिए गाइज़, इतना स्मच इतना स्मच भी नाइन्टी रुपीज़ में और क्या चाहिए, इतना स्मच मिल गया काफ़ी है। एंड वाटर से इसे कुछ हो नहीं रहा है क्योंकि ये टाइप ऑफ वैक्स की तरह है, तो इसे वाटर से तो कुछ नहीं हुआ। एंड लेकिन ये स्मच तो करता है, लेकिन ये अपनी जगह पे तो है। एंड काफ़ी ब्लैकिश कलर है इसकी। एंड ये कॉलेज गोइंग गर्ल्स के लिए या जिनको भी AFFORDABLE kajal चाहिए उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड अगर आप चाहो तो इसे परचेज़ कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट मिल जाती है आपको इसकी। एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जो कॉलेज गोइंग गर्ल्स है उनके लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। पॉकेट फ्रेंडली है, आपके पॉकेट पे भारी आपके पॉकेट पे भारी नहीं पड़ता है, बजट फ्रेंडली है। एंड आप इसे एज ए आईलाइनर, काजल और अपर लेयर पे भी आप इसे अप्लाई कर सकते हो, तो आपको थ्री चीज़ एक ही काजल पे मिल जाती है, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड रिट्रैक्टेबल है, घूम के खुलने वाला है। एंड सपन अप करने वाला नहीं है, क्योंकि सपन अप करने से तो ऐसे ही काजल वेस्ट हो जाते हैं गाइस। सो अगर आपको इसे परचेज़ करना चाहते हो तो आप इसे बिल्कुल परचेज़ कर सकते हो। अगर आपको इस प्रोडक्ट पे मेरी ये रिव्यू वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ। फॉलो करें मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक एंड ट्विटर पे। तब तक खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।